हेलो दोस्तों मेरा चाइनल खाना खुस भूभर आपर आपका स्वागत है देखिए आज आलू जीरा बनाने जा रहे हैं आलू बॉयल करके दो टुकड़ों में काट लिये हैं अद्रक को देखे कदुकस कर लिये हैं हरा मिर्च को चौप कर लिये हैं लहसुन को भी चौप कर में लिये हैं धनिया पत्ता भी ले लिये हैं अब देखिए बनाते हैं सर्सो टेल कड़ाही में ले लिये हैं जीरा डाल डिये हैं येंग दाल दीए तड़का जीरा ज्यादले डालना है अब देखिए अद्रक, मिर्ची, और चौप किया हुए लफसुन सब को डाल दे रहे हैं अब इसे हलका ब्राउन करना है बहुत ज्यादा नहीं थोड़ा सा हल्दी डाल दिये हैं थोड़ा सा कस्मीरी मिर्च डाल दियें, चौथाई चमच अब आलू को डाल करके भूनेंगे, काफी चटपटा बनेगा सब ही बनाते हैं, हम भी बनाए हैं, सब का तरीका अलग अलग है, देखिए नमक भी डाल दियें एक बार मेरे तरीके से जरूर ट्राई कीजिएगा अपने घर पर देखिए हाफ चमच धनिया पाउडर डाले हैं, चौथाई चमच जीरा पाउडर डाले हैं उससे जीरा से भी कम काली मिर्च डाले हैं चौथाई चमच लाल मिर्च पाउडर जो रेगुलर मिर्च पाउडर रहता है और डाल दिये हैं तीखा और चरपटा बन गया आलू जीरा देखिए धनिया पत्ता भी डाल दिये हैं जल्दी बन जाता है पूरी के साथ खाईए पराठा के साथ खाईए चावल दाल के साथ खाईए अच्छा लगता है खाने में देखिए सर्व करके आपको दिखा रहे हैं बहुत ही टेस्टी बना है अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए शेयर करिए और मेरा चाइनल खाना खुस्पू भरा को सब्सक्राइब करिए